हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Open Office Calc को लेकर के बना रहा हूं और इसमें हम कोई भी फॉर्मूला यूज करते हैं तो कैसे यूज करेंगे। देखिए एक्सेल में, Open Office Calc में और लिब्रा ऑफिस कैल्क में कुछ समानताएं हैं, कुछ क्या बहुत सारी समानताएं हैं, क्योंकि तीनों ही एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा गूगल शीट भी एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। तो जो चीजें स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में होनी चाहिए वो तो होती ही है, लेकिन यहां पर एक हमारे पास डेटा है। अब एक असमानता, एक जो सिमिलरिटी नहीं पाई जाती है इन सारे सॉफ्टवेयर्स के बीच में, वो आपको दिखा रहा हूं। अभी मैंने ओपन, ओपन किया है Open Office Calc. अब यहां पर इज इक्वल टू का निशान लगाया। अब यहां पर रैंडमली हमें नंबर लेके आना है, तो रैंड बिटवीन फॉर्मूला लगाना है। तो पहले तो यहां पर ये शो नहीं करेगा जैसे कि एक्सेल में करता है, ठीक है। लिब्रा ऑफिस में भी ऐसा ही होता है, लिब्रा ऑफिस कैल्क में। तो यहां पे लगा दिया मैंने बिटवीन, ठीक है। अभी भी ये फॉर्मूला शो नहीं हो रहा है, लेकिन यहां पर हम ब्रैकेट को जैसे ही ओपन करते हैं फिर ये फॉर्मूला शो होने लगता है। अब यहां पर देख सकते हैं बॉटम, तो बॉटम में मान लीजिए सिक्स दे दिया मैंने और यहां कॉमा दिया और फिर यहां दे देते हैं नाइनटी, ठीक है। अभी तक तो सब सही दिख रहा है। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो आ जाएगा एरर। क्यों एरर आएगा अभी बताता हूं। देखिए यहां पर एरर कोड 504 आ चुका है। अब ये एरर क्यों आया वो आपको बताता हूं। देखिए यहां पर हमें सबसे पहले क्या करना है, सेमीकोलन लगाना है। यहां पे सिंटैक्स में आप देख सकते हैं कि बॉटम के बाद यहां पे सेमीकोलन लगाया गया है, जबकि एक्सेल, गूगल शीट और अन्य ऐसे ही सॉफ्टवेयर्स में ऐसा नहीं था। कॉमा लगा करके हम काम करते थे। यहां आपको लगाना होगा सेमीकोलन और जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे आपका रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। तो ये एक डिसिमिलरिटी है इन सारे सेम सॉफ्टवेयर्स के बीच में, ठीक है। यानी कि सेम तरह के सॉफ्टवेयर है, चाहे गूगल शीट की बात करें, लिब्रा कैल्क की बात करें, Ms excel की बात करें, तो ये सारे सेम तरह के सॉफ्टवेयर हैं। यहां पर हम इसको क्या करते हैं, फिक्स कर देते हैं। तो कॉपी करते हैं क्योंकि हमने यूज किया फॉर्मूला, और यहां से कहां चले जाते हैं, पेस्ट स्पेशल पे चले जाते हैं और इनको बना देते हैं वैल्यू, ठीक है। तो यहां पे देख सकते हैं अलग अलग चीजें दी गई हैं, हमें इनको क्या बनाना है, वैल्यू बनाना है, यानी नंबर बनाना है। तो ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, ठीक है। और यहां से हम क्या करते हैं, ओके कर देते हैं। तो जैसे ही ओके करेंगे तो ये हो जाएगा फिक्स, ठीक है। अब ये चेंज नहीं होगी वैल्यू, रैंडमली ये जो वैल्यू चेंज हो जाती है वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। अब यहां पर आते हैं, इज इक्वल टू का निशान लगाते हैं। यहां पर हमको इसको ऐड करना है तो सम का फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। अब यहां पर क्या करना है, इसको ड्रैग कर लेना है। तो यहां पर आप पहले सेल को सेलेक्ट कीजिए और फिर यहां से लाइन से सेलेक्ट करते चले जाइए और यहां ब्रैकेट को क्लोज कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए, आपका आंसर आ जाता है। ये सब चीजें तो सेम है, लेकिन वहां पर आपको दिक्कत होगी। अब यहां पर मैं एवरेज कैलकुलेट करने जा रहा हूं, तो एवरेज को कैलकुलेट करने के लिए यहां पे हमें क्या करना है, एवरेज लिखना है इस तरीके से, और यहां से ब्रैकेट को ओपन करना है और इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है। तो अगर आप यहां पर यह सोच रहे हैं कि सब्जेक्ट वन, सब्जेक्ट वन में ये राम का 77 मार्क्स है, तो यहां से हमें इसको लेना है। तो इसका सेल एड्रेस क्या है, ये देखिए, ये सेल एड्रेस क्या है, ये है सी थ्री। तो यहाँ पे सी थ्री ऑटोमेटिकली आ भी जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दे रहा हूं। ये देखिए यहाँ पे सी थ्री आया हुआ है। अब आप ये सोचेंगे कि यहाँ पे कोलन लगा करके और यहाँ पर इसका यानी सब्जेक्ट फाइव का सेल एड्रेस दे देते हैं तो ये हम कर सकते हैं क्या? आइए एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है, वैसे तो कर ही सकते हैं। यहाँ पे जी थ्री लिख देता हूँ, लास्ट जी थ्री ही है, और यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे एवरेज आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आई होप कि आपको समझ में आ रही होंगी, और ये सारी चीजें तो बहुत आसान है। यहाँ पर मैक्सिमम फॉर्मूला लगा लेता हूं और इसमें हमको मैक्सिमम हमको लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे इसको सेलेक्ट किया हमने और यहाँ से चलते हुए आ जाते हैं सब्जेक्ट फाइव तक, और इसके बाद ब्रैकेट को क्लोज करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। तो यहाँ मैक्सिमम मार्क्स जो है राम के 79 आए थे, ये पता चल गया, एंटर प्रेस किया, यानी यहाँ पे ड्रैग कर लिया हमने, और यहाँ पर मिनिमम मार्क्स कैलकुलेट कर लेते हैं। तो एम आई एन, इसके बाद हमें वापस से चलना है सब्जेक्ट वन पे और यहाँ से आ जाना है सब्जेक्ट फाइव तक, ठीक है। टोटल तक नहीं जाना, सिर्फ सब्जेक्ट फाइव तक रह, रह, रहना है हमें। एंटर प्रेस करना है, यहाँ पे मिनिमम मार्क्स भी आ जाता है। आई होप की बात समझ में आ रही होगी कि इसको हमें कैसे करना है, ओके। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है अभी यहां तक। अभी हम क्या करने वाले हैं, इन सब पे बॉर्डर बनाने वाले हैं, ठीक है। तो इस पूरे डेटा को कर लीजिए सेलेक्ट। बॉर्डर बनाने का तरीका बड़ा आसान है, ठीक है। तो यहां पर इस पूरे डेटा को कर लीजिए सेलेक्ट, ये पूरा ही डेटा हो चुका है सेलेक्ट, आप देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इस पे बॉर्डर लगाना है। तो बॉर्डर लगाने के लिए कहां जाना होता है, यहां पे देख सकते हैं अभी बॉर्डर नजर आ रहा है कहीं। यहां पर जैसे ही आएंगे तो ये मर्ज सेल है, बॉर्डर तो है नहीं, तो फिर इसमें बॉर्डर लगेगा कहां से, सबसे बड़ा सवाल ये है, ठीक है। तो डोंट वरी, बॉर्डर आपका लगेगा यहां पर, देख सकते हैं ये। तो ये बॉर्डर्स है, यहाँ पे आप ऑल बॉर्डर पे जाके क्लिक कर दीजिए, बस बॉर्डर लग चुका है। अब ऐसा ही कोई बड़ा डेटा हो और आपको फॉर्मूला लगाना हो एच लुकअप का, मैं वी लुकअप की बात नहीं कर रहा, एच लुकअप की बात कर रहा हूं, ठीक है। हॉरिजॉन्टली लुकअप करेंगे तो कैसे लगाएंगे, यहाँ पे इज इक्वल टू का निशान लगाएंगे और फिर लिखेंगे एच लुकअप, ठीक है, एच लुकअप ये लगा दिया हमने, ब्रैकेट को ओपन किया। ब्रैकेट को ओपन करने के बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले ये देखना है कि हम सर्च किसको करना चाहते हैं। अगर आप वी लुकअप लगाते तो साइड से लेते, अगर हम एच लुकअप लगा रहे हैं तो हम यहां ऊपर से लेंगे, ठीक है। कॉमा देंगे, कॉमा देने के बाद क्या करना है हमें, ये टेबल ही सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि इसी टेबल के अंदर हमारा डेटा छिपा हुआ है, ठीक है। ये हमने पूरा डेटा सेलेक्ट किया और अब हमें क्या करना है, कॉमा लगाना है, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से, यहां पर कॉमा लगा रहा हूं और यहां पर क्या करना है, हमें रो इंडेक्स नंबर डालना है। यहां पे देख सकते हैं इंडेक्स दिया हुआ है, तो यहां पे रो का इंडेक्स नंबर डालना है आपको, कॉलम का इंडेक्स नंबर नहीं डालना। तो रो इंडेक्स नंबर अगर हमें टोटल चाहिए कौन से रो में है, तो ये देखिए रो नंबर टू में है। ये देखिए ये हो गया रो नंबर वन, ये हो गया रो नंबर टू। तो रो नंबर टू का यहाँ हमें बस दे देना है, कॉमा देना है। यहाँ पे एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो दे देते हैं हम और एंटर प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे एरर कोड 508 आ गया। अब ये एरर कोड के पीछे सेम वही रीजन है जो हमने शुरुआत की थी, तो हमने देखा था। तो हमको यहाँ पर कॉमा नहीं लगाना है, हमें यहाँ पे क्या लगाना है, सेमी कोलन लगा देना है। तो बस सेमी कोलन लगा दीजिए, ये यहाँ पर भी सेमी कोलन लगाइए और फिर यहाँ पर हमें रो इंडेक्स नंबर देना है, फिर यहाँ पे सेमी कोलन लगाना है, फिर यहाँ जीरो देना है। अब देखिए आपका आंसर आ जाएगा।
244। राम का टोटल मार्क्स 244 है, देख सकते हैं यहाँ पे ये राम का टोटल मार्क्स है। ओके, आई होप की बात समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें। Thank you for watching this video.